श्राद्ध कर्म पितृ ऋण चुकाने का सहज एवं सरल मार्ग। जी हाँ दोस्तों, अभी पितृपक्ष चल रहा है जो 16 दिन का होता है। पूर्णिमा से शुरू होकर अमावस्या तक चलता है और इस पितृपक्ष की बहुत अधिक आध्यात्मिक महत्व है हमारे धर्म में। और हम सभी, लगभग सभी हिंदू इस पितृपक्ष को बहुत ही श्रद्धा के साथ मनाते भी हैं। श्राद्ध एक श्रद्धा का पर्व है। सभी सनातनियों को इसे मनाना भी चाहिए, अपने पितरों को तर्पण करना चाहिए, उन पितरों का ऋण चुकाने की कोशिश करनी चाहिए जिन्होंने हमें इस लायक बनाया कि हम इस दुनिया में आज भी अपने धर्म का पालन करते हुए जीवित हैं। पितृपक्ष यानी श्राद्ध कर्म को लेकर अनेकों भ्रांतियां हमारे समाज में फैलाई जाती हैं। झामपाल जैसे कई सारे दुष्ट लोग, दुष्ट प्रवृत्ति के लोग समाज में व्याप्त हैं, जो हिंदू समाज की इन परंपराओं के विरुद्ध समय समय पर जहर उगलते रहते हैं और हमारी परंपराओं, हमारी रीति रिवाजों को अंधविश्वास का नाम देते हैं। कई तो राज्य सरकारें भी इस कार्य में अपने आप को अछूता नहीं रखती। हमें चाहिए कि हम इन दुष्ट विधर्मियों के बहकावे में ना आएं और अपनी परंपराओं, अपने रीति रिवाजों को पूरे सात्विकता के साथ मनाएं और मनाते रहें। वैसे भी एक विचारणीय प्रश्न है कि आखिर पितृपक्ष में ऐसा कौन सा काम होता है जो समाज के लिए हानिकारक है, जो हमारे पर्यावरण के लिए हानिकारक है। पितृपक्ष में खीर पूड़ी बनाई जाती है, पंडित पुजारियों को, ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है। भोजन कराना एक अच्छा काम है, इसमें कोई बुराई नहीं है। कौवे कौवे को भोजन कराया जाता है, क्या ये कोई बुरा काम है? अगर हम जल में कुछ अन्न प्रवाहित करते हैं, अन्न के दाने, तो क्या ये बुरा काम है? सूर्य को तर्पण करना काले तिल डालकर, क्या ये बुरा काम है? या इन कामों से किसी प्रकार से किसी को कोई हानि हो रही है, समाज को कोई हानि हो रही है? फिर आखिर क्यों इन कर्मों को, जो कि पूरी तरह शास्त्र विहित है, इन कर्मों को, इन आध्यात्मिक कर्मों को बुरा बताकर इनका विरोध करके हमारे समाज को विघटित करने की कोशिश की जा रही है? हमें चाहिए कि हम इन दुष्टों के बहकावे में ना आए और ना ही हम इनसे कुछ सुने ना कुछ समझें। हम अपने अपने लोगों की सुने, हम अपने पूर्वजों को फॉलो करें, उन पूर्वजों को जिन्होंने पितृपक्ष को पूरे आदर के साथ मनाया भी है और हमारी परंपराओं को मनाते हुए आज हमें इस लायक रखा है कि हम अपने धर्म परंपराओं के साथ इस धरती पर जीवित हैं और गर्व से हम अपने आप को हिंदू कह सकते हैं। इसलिए सभी साथियों से निवेदन है कि बिल्कुल भी किसी के बहकावे में ना आए और कोई बहकाने की कोशिश करे तो उन्हें मुंह तोड़ जवाब दें। हमें अपने धर्म, अपनी परंपराओं, अपनी रीति रिवाजों को मानना होगा, उन्हें समझना होगा, उन पर गर्व करना होगा। और हाँ, यदि कोई विकृति, कोई गलत परंपरा, कोई गलत प्रथा उसमें आ गई है तो हमें उन परंपराओं का शुद्धिकरण भी करना होगा और बिल्कुल शुद्धता के साथ हमें अपनी परंपराओं को मनाते हुए इस समाज को आगे ले जाना होगा, अपने धर्म की रक्षा करनी होगी। धर्म की रक्षा के लिए शस्त्र उठाने की ही आवश्यकता नहीं है, बल्कि शास्त्रों के अनुसार भी चलना अत्यंत आवश्यक है। दोनों ही चीज़ें जरूरी हैं। Prashask Samiti द्वारा रविवार 18 सितंबर 2022 को इसी विषय पर ट्रेंड चलाया जा रहा है। आप सभी सनातनियों से निवेदन है कि इस ट्रेंड में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और श्राद्ध की महिमा को जन जन तक पहुंचाएं। जय श्री राम, वंदे मातरम, भारत माता की जय।